नमस्कार, मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division. और आज हम टॉपिक की ओर चलते हैं टेंथ क्लास CBSE बोर्ड। और आज हमारा जो टॉपिक है रचना लेखन से संबंधित सूचना लेखन का है। तो चलें आज हम इसका अध्ययन करते हैं और जानते हैं कि सूचना लेखन क्या है, इस परीक्षा में किस तरह से इसे हल किया जाता है, किस तरह के इसके प्रश्न बनते हैं। तो आज उसी को लेकर के हम इस पे चर्चा करेंगे। तो पहला तो हमें देखना है, पहले तो क्या देखना है, पहले तो हमें देखना है कि सूचना लेखन क्या है, सूचना लेखन का अर्थ क्या होता है, इसके परिभाषा क्या है। तो देखें, लेखन का, सूचना लेखन का अर्थ है किसी संख्या या सरकार द्वारा अपने सदस्यों, अपने सदस्यों का मतलब होता है अपने ही कार्यालय में जो कर्मचारी है उनको, या फिर जनता से लिखित रूप में सीधे संवाद स्थापित करना। यानी ये विस्तृत नहीं होता है, जितना सा काम होता है उतना सा लिख करके दे दिया जाता है। जैसे कल मैं ऑफिस में नहीं आऊँगा, मेरे घर पे फंक्शन है, तो आप दे सकते हो कि आपको सूचित किया जाता है कि कल दिनांक इतनी, इतने बजे से इतने बजे तक मैं कार्यालय में उपस्थित नहीं हो सकता क्योंकि मेरे घर पर इस तरह का आयोजन है। बस इतना सा दिया और आप फ्री। तो ताकि कम से कम समय में लोगों तक गए आदेश या निर्देश पहुंच जाए। समय क्या है कि दो लाइन लिखनी है, जो प्रश्न है, जो उद्देश्य है उसके दो लाइन लिखी और आप भी फ्री, सामने वाला भी समझ जाए। जैसे उदाहरण के रूप में ले लें अपन कि पापा ऑफिस में नहीं है, तो घर पे क्या होता है, एक डायरी मेंटेन होती है। उस डायरी को आ, आ, टेबल पे रख दीजिए, उसमें लिख जाइए कि आज आपका दोस्त आया था इतने बजे और आपसे मिलने के लिए कह के गया है। पापा ऑफिस से आएंगे, डायरी को देखेंगे और वो जानकारी ले लेंगे कि मेरा दोस्त आया था और मेरे से मिलेगा इतने बजे, उसको ये काम है। तो ये किसके माध्यम से हो रहा है? सूचना लेखन के माध्यम से। आपने भी अपने विद्यालय में विशेष कार्यक्रम या अवसर अवकाश की जानकारी सूचना लेखन द्वारा प्राप्त की होगी। भाई विद्यालय में आप गए हों तो एक सूचना पट होता है, उस पर समस्त गतिविधियां उस पर प्रधानाचार्य के द्वारा या अध्यापकों के द्वारा लिख दी जाती है। जैसे मैंने कई बार देखा, सूचना पट को पढ़ता हूँ और तो आ, हमारे भी विद्यालय रहे तो उसमें भी हमने पढ़ा कि आ, आप सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि हमारे विद्यालय में हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाएगा, इतने बजे विद्यालय प्रांगण में। जो भी छात्र छात्राएं इसमें भाग लेना चाहते हैं वो अपना नाम कक्षा अध्यापक को लिखा दीजिए, क्लास टीचर को लिखा दीजिए और इतने समय तक, और उसके नीचे सिग्नेचर हो जाते हैं। और जो बच्चे इंटरेस्टेड है वो उसमें आ जाते हैं और आराम से वो सूचना सारे बच्चे पढ़ लेते हैं। तो सूचना लेखन के माध्यम से सूचना किसी एक व्यक्ति को न देकर किसको दी जाती है? सूचना का उद्देश्य क्या है? एक व्यक्ति को न देकर किसको दी जाती है? अपितु बहुत से लोगों को दी जाती है। ऐसी सूचनाएं एक विशेष स्थान पर लिखी जाती है। कहाँ पर? एक पर्टिकुलर जगह होती है। कैसे? आपने देखा होगा सूचना पट, सूचना पर इतना बड़ा एक विद्यालय में कुछ बोर्ड होता है, उस पर दिन भर की सूचना, गतिविधियां जितनी भी होती है, जितना भी आयोजन होता है, एक्टिविटी जितनी भी होती है, उसके माध्यम से बच्चों को पता चल जाती है। बहुत ऐसी सूचना विशेष स्थान पर लिखी हो जाती है जहां से सभी लोग पढ़ सके। यानी ऐसा भी नहीं कि एक तो साइड में लिखे, बच्चों का उसमें आना जाना ही नहीं हो। तो अक्सर क्या करते हैं कि ऑफिस के ठीक सामने जहां पर बच्चे उसको देख सके, उसको पढ़ सके, बच्चों का आवागमन हो, बच्चे एक बच्चे से दूसरे बच्चे कह सके कि तू सूचना पट पे देखने के लिए गया है, अरे देखना वहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है, अरे हमारे विद्यालय में ऐसा होने वाला है, हमारे विद्यालय में खेल आयोजन होने वाला है। तो उसके माध्यम से सभी बच्चे जान जाते हैं कि सूचना पट में क्या लिखा हुआ है। विद्यालय में भी सूचना हेतु एक विशेष स्थान होता है, बिल्कुल होता है साहब। रिहायशी इलाकों में सूचना पट प्राय मुख्य प्रवेश द्वार के पास ही होता है। बिल्कुल आपने भी देखा होगा, प्रवेश जहां से बच्चों की एंट्री होती है और किसी कार्यालय में यदि सूचना कोई देना है तो उसके प्रवेश द्वार पर देना है, जहां से पब्लिक लोग वहां से प्रवेश करते हैं ताकि उस सूचना को वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सके और अपने लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा उसको पहुंचा सके। अब इसको लिखते कैसे हैं भाई? सबसे प्रमुख विशेषता क्या है कि सूचना लेखन लिखते कैसे हैं। देखो आप, सूचना लेखन को लिखने के नियम हैं साहब। क्या नियम दिए इन्होंने? नंबर एक नियम, विषय का छोटा व संक्षिप्त लेखन। भाई सूचना अनावश्यक नहीं होनी चाहिए, सूचना ऐसी हो कि सामने वाला फट से समझ जाए और आप उसको फट से समझा सको और उसे ज़्यादा समय न लगे, यानी आपकी सूचना पढ़ने में उसको एक मिनट से अधिक का समय नहीं लगना चाहिए। यदि लगता है तो वह उस सूचना को पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेगा। बात समझ में आ गई आपको? तो क्या होना चाहिए? छोटा होना चाहिए, संक्षिप्त, यानी छोटे से छोटे आप जो लिखना चाहते हो वो होना चाहिए, काम की बात होनी चाहिए, मूल उद्देश्य उसमें समाहित होना चाहिए। दूसरा क्या है? साधारण तरीके से सारी चीज़ें जरूरी सूचना देना। अब देखो आप भाई, समाज में हर बुद्धि, बुद्धि वर्ग का व्यक्ति है, कोई मंद बुद्धि है, कोई बुद्धिमान है, कोई सामान्य है, कोई बहुत ही ज़्यादा टैलेंट रखता है, जीनियस है, सुपर, सुपर जीनियस, बहुत सारे एवरेज है और मंद बुद्धि इडियट भी है। तो उन सबको आसानी से वह समझ में आ जाए। अब आसानी से समझ में कब आएगा? जब आपने उसमें सरल से सरल शब्दों का प्रयोग किया है तो उसको वो आसानी से समझ जाएंगे। फिर दूसरी बात, आपने उसमें छोटे से छोटे सरल वाक्यों का यदि आपने प्रयोग किया है तब भी उसको हर कोई समझ समझ पाएगा। यदि आपने उसमें क्लिष्ट कठिन शब्द डाल दिए तो उनके समझ के बाहर हो जाएगा। हाँ, बुद्धिजीवी वर्ग तो समझ पाएंगे, लेकिन जो एवरेज बच्चे हैं या उनसे भी कमज़ोर बच्चे हैं, मंद बुद्धि बच्चे हैं, वो उसको पढ़ नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे और वो पूछते रहेंगे क्या लिखा है, क्या लिखा है, क्या लिखा है। इसलिए सूचना आप जो लिख रहे हो सूचना पट पर, वह बिल्कुल ही कैसी होनी चाहिए साहब? बिल्कुल सामान्य हो, यानी शब्द सरल हो और उसमें ज़रूरत की ही चीज़ें हो, इसके अलावा दूसरी ना हो। तीसरी बात, प्रभावशाली भाषा में हो भाई। प्रभावशाली बच्चे पढ़े या जनता उसको पढ़े, उस सूचना की और अट्रैक्टिव हो, ये समझे कि ये सूचना हमारे बहुत काम की है, इसलिए हमें इसको पढ़ना ही ज़रूरी है। आगे क्या है, सूचना लिखने वाले का नाम बिल्कुल कैसे लिखते हैं साहब? सूचना लिखने वाले के पद का नाम या नाम आपको लिखना है सबसे पहले। इसको मैं दर्शाता हूं आपको, देखो आप उदाहरण के माध्यम से।
मैंने यहाँ से लिया। देखो पहला क्या लिया, सूचना लिखने वाले का नाम। और तो पहले तो हमने यहाँ पर देखो इसका सबसे पहले तो लिया क्या, सूचना लेखन, बीचों बीच में लिखा साहब, लिखा या नहीं लिखा। फिर हमने उसके एक लाइन छोड़ी। बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर एक लाइन छोड़े नहीं छोड़े, मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ तो एक लाइन छोड़नी है और कहाँ नहीं छोड़नी। फिर हमने लिखा साहब क्या, संस्था या विभाग का नाम, कार्यालय नाम यहाँ पे लिखा साहब। और कार्यालय नाम लिखने के बाद भाई आपने सूचना क्यों लिखी, उसके शीर्षक का नाम यहाँ पर आप ऐड करोगे। करना है या नहीं करना? करना है। फिर आपने यहाँ पर लिखी साहब सूचना, और इधर क्या लिखा, इधर दिनांक लिखा। जैसे आज दिनांक हम देखें तो तेरह कितनी है, सितंबर। तो आप सितंबर को इस तरह लिखें और यहाँ पर 2021 लिखें। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर मैं तो ऐसे लिख देता हूँ, ऐसे लिख दूँ तो क्या दिक्कत है। ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा बिल्कुल ही गलत है। फिर कोई कहे सर मैं ऐसे लिख दूँ तो क्या दिक्कत है, माध्यमिक CBSE बोर्ड के द्वारा इसको रिजेक्ट किया गया है। फिर वो कहे सितंबर 2021 इसको लिखूँ तो ये बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, क्योंकि CBSE बोर्ड ने इसी प्रारूप को, दिनांक के इसी प्रारूप को अपना रखा है। फिर आगे चलो, अब इसमें सामान्य क्या चीज़ लिखी है देखो, यहाँ तक हो गया। अब इसमें देखो ये सूचना लेखन है आपका, यहाँ पर लिखा है ये प्रारूप है। क्या है ये प्रारूप? प्रारूप जिसको आप फॉर्मेट कहते हो। क्या है, सबसे पहले क्या आएगा, संस्था का नाम आएगा, विभाग का नाम, कार्यालय नाम जिसको हम कहेंगे। फिर उसके ठीक नीचे बिना लाइन छोड़े आपको क्या लिखना है, शीर्षक का नाम, कि आपका टॉपिक क्या है, आपने सूचना लिखी उसका मूल रीजन क्या है, उद्देश्य क्या है। फिर यहाँ पर आपने दिनांक डाल दी, डाली नहीं डाली, बिल्कुल डाली। फिर आपने यहाँ से प्रारंभ किया, क्या लिखा आपने स्टार्टिंग में कि सर्वसाधारण, सर्वसाधारण किसके लिए, जनता के लिए। जब भी कोई कार्यालय से आम जनता के लिए सूचना लिखी जाती है तो उसका प्रारंभ सर्वसाधारण से होता है, ध्यान रखना।
वेरी इंपॉर्टेंट बात है ये। यदि विद्यालय से संबंधित कोई भी छात्र छात्राओं को लिखी जाती है तो फिर आपको लिखना पड़ेगा सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है। फिर ये की अक्सर बच्चे इस की पे जाकर के बहुत से 50% बच्चे गलती करते हैं। कैसे? कि बहुत सारे बच्चे तो आप में से नहीं जानते कि इसकी और इसकी का प्रयोग कहाँ होता है। तो आपको ये जानना ज़रूरी है, जब भी हम किसी वाक्य का प्रारंभ की से करते हैं तो आपको की में छोटी की मात्रा लगानी है, और जब भी हम किसी वाक्य में रिलेशनशिप यानी संबंध कारक का प्रयोग करते हैं तो इसमें इस वाले की का प्रयोग करते हैं। जैसे यहाँ पर सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि, तो हमने किसमें वाक्य का प्रारंभ किया तो इसको, फिर फिर यहाँ पर जैसे ये की है, माता जी की माँ मेरी नानी है। अब इसमें भी की का प्रयोग किया है, छोटी का क्यों नहीं किया? क्योंकि वाक्य के प्रारंभ में ना होकर के वाक्य के बीच में है, और ये किसको संबंधों को बता रहा है, इसलिए की का प्रयोग हमने यहाँ पर किया है। आगे चलें, ये समझ में आ गया। अब इसमें देखिए एक दो तीन, इसका मतलब ये है कि आपको सूचना के लिए शब्द सीमा, शब्द सीमा कितनी देनी है साहब? 20 से 30 शब्द। कि सर इसमें नहीं बनेगा तो भाई हाईएस्ट 40 शब्द कर लीजिए। अब 40 के तो पार बिल्कुल भी नहीं होना है, यानी आपकी सूचना 2-3 लाइन में पूरी हो जानी चाहिए, आप जो बताना चाहते हैं वो पूरा हो जाना चाहिए। फिर सूचना किसने लिखी? आज्ञा। अब आज्ञा लिखी प्रधानाचार्य है तो पहले पद का नाम, पद के नाम पे क्या लिखोगे आप? प्रधानाचार्य। जिला कलेक्टर है तो जिला कलेक्टर, और फिर उसके क्या रहेंगे? हस्ताक्षर रहेंगे। और यहाँ पर जैसे जिला शिक्षा अधिकारी है तो जिला शिक्षा अधिकारी उसके पद का नाम यहाँ पर लिखोगे। अब ये बिल्कुल फैक्ट हो गया कि इस तरह यदि आपने सूचना लिखी तो आपको 100% जैसे 5 अंक की है तो 5 नंबर पूरे मिल जाएंगे। फिर दूसरी बात, इसमें पूरे में से पूरे नंबर कब आएंगे? जब आपने इसको क्या बोलते हैं, ये डॉट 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 लगा हुआ है, इसको क्या बोलेंगे आप?
क्या बोलेंगे इसको? कहते हैं कि मूल, मूल तथ्य। मूल तथ्य में वाक्य शुद्धि और शब्द शुद्धि, इसका विशेष ध्यान दिया जाता है। यदि आपने ये फॉर्मेट जमा दिया तो आपके एक नंबर इसका हो गया। फिर आपने इसमें लिखा क्या है तो तीन नंबर इसके आपके मिल गए और आपके वाक्य शुद्धि, शब्द शुद्धि का एक नंबर, ऐसे करके इसके पांच अंक निर्धारित कर लिए जाते हैं। ये बात समझ में आ गई आपको? तो अब इसके अन्य उदाहरण देखें साहब। देखो, हमने इसमें प्रश्न लिया, प्रश्न नंबर एक क्या लिया? प्रश्न नंबर एक लिया इसका कि विद्यालय के हेड बॉय द्वारा विद्यालय के सूचना पट पर छात्रों को विद्यालय मेले में हिस्सा लेने हेतु एक सूचना तैयार करो। बिल्कुल। अब उसने कार्यालय का नाम नहीं लिखा यहाँ पर। कार्यालय का नाम क्यों नहीं लिखा? क्योंकि वह किसका है? विद्यालय का। और बच्चे किसके हैं? विद्यालय के। तो इसमें कार्यालय का नाम लिखने की गुंजाइश नहीं होती है। कार्यालय का नाम कौन लिखता? जब कोई कार्यालय है और सर्वसाधारण को यदि उसको देना है क्या सूचना, तो फिर वो अपने कार्यालय का नाम लिखेगा। लेकिन ये तो क्या है, बच्चों का बच्चों के लिए है। तो देखो आप, इसने सामान्य सूचना लिखी, सूचना दिनांक यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, फॉर्मेट क्या रहेगा ये वाला। विद्यालय के प्रांगण में 25 दिसंबर 2017 को, अभी 21 चल रहा है तो आप 21 डाल लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर भी 21 डाल लेंगे हम, कोई दिक्कत नहीं है। वार्षिक मेले का आयोजन किया जा रहा है। जो छात्र अपनी कक्षा के साथ मिलकर स्टॉल लगाने के इच्छुक हों, वे सूचित करने वाले से संपर्क कर सकते हैं। विद्यालय सचिव द्वारा यह घोषणा की जाती है। बेटे यहाँ पर की और एक की दोनों में अंतर है कि सर्वोत्तम तीन स्टॉलों को विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इच्छुक छात्र अपने स्टॉल से संबंधित जानकारी सहित सीधा संपर्क कर सकते हैं। कौन? सुमित गोयल, और उसके पद का नाम यहाँ पर, या पद का नाम पहले हेड बॉय और उसका नाम नीचे लिख दो, जिसमें आपकी सूचना क्या हो जाएगी, तैयार हो जाएगी। ये बात समझ में आ गई। पहला ये देखो, फिर दूसरा इन्होंने दिया क्या, यहां से देखो, विद्यालय के प्रधानाध्यापक के सेवानिवृत्त होने पर सचिव अमन शर्मा एक विदाई समारोह करना चाहते हैं। विद्यालय कार्यालय के मार्गदर्शन में विदाई समारोह के विषय में सूचना लिखिए। तो देखो यहाँ पर इन्होंने लिखा सूचना, यहाँ पर क्या लिखा ये शीर्षक, शीर्षक को इंग्लिश में क्या बोलते हो, टॉपिक। फिर यहाँ पे क्या लिखा, दिनांक। अब कुछ जैसे मान लो कि दिनांक निर्धारित नहीं है तो आप जैसे इस 20 दिसंबर फिर डॉट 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 यानी इसके पीछे 22 भी हो सकता है, 21 भी हो सकता है, तो आप भी ऐसा लिख सकते हो। फिर इन्होंने इसका मैटर क्या दिया, देखो हम 12वीं कक्षा के छात्र विद्यालय के प्रधानाचार्य प्रधानाध्यापक श्री रमन भारद्वाज जी की सेवानिवृत्त होने पर एक विदाई समारोह 30 दिसंबर को आयोजित करने जा रहे हैं। संपूर्ण कार्य कार्यक्रम निर्धारित कर लिया है गया है, कार्यालय से भी स्वीकृति ले ली गई है। अतः विद्यालय की 12वीं कक्षा के सभी छात्र छात्रों से अनुरोध है कि निर्धारित दिवस को अधिक से अधिक संख्या में पहुंचकर इस विदाई समारोह का हिस्सा बने और उन्हें भावभीनी विदाई दे। ये इसमें किसने लिखा, अमन शर्मा। ये क्या है, सचिव। तो चाहो तो आप सचिव यहाँ पे भी लिख सकते हो और अमन शर्मा नीचे भी लिख सकते हो। कक्षा आपने दे ही दी 12वीं, इसका मतलब आप बच्चों को समझ जाओगे कि 12वीं कक्षा के एक छात्र ने इस तरह का हमें लिख करके दिया है। अब देखो तीसरा वाला, देखो साहब क्या है कि आपकी पुस्तक संक्षिप्त रामायण पुस्तकालय से खो गई है। भाई लाइब्रेरी में पुस्तक रखी थी संक्षिप्त रामायण, वो खो चुकी है। इसकी सूचना भी क्या देना है, किसको देना है आपको, सूचना देना है। तो आगे चलें, खोया पाया सूचना, इसमें क्या है कि यहाँ पर इन्होंने दिनांक लिखी है और मेरी पुस्तक संक्षिप्त रामायण पुस्तकालय से गुम हो गई, अतः जिसे भी मिले वह मुझे कक्षा अध्यक्ष को पास पहुंचाने का कष्ट करे, धन्यवाद। और जैसे ये यहाँ पे लिखा है, चाहो तो आप इसको यहाँ पे भी लिख सकते हो, रीना कक्षा दसवीं ख सेक्शन बी सेक्शन अनुक्रमांक, अनुक्रमांक इसमें छियालीस लिखा है। तो चाहो तो आप इस फॉर्मेट को यहाँ पे भी ला सकते हो, ये और बेहतर, क्योंकि अभी CBSE द्वारा इसी फॉर्मेट को शामिल किया गया है। पहले वो वाला था उसको हटा दिया गया है। आगे चलें अपन, आगे है फोर्थ वाला देखें आप, फोर्थ वाला है नाम परिवर्तन के संबंध में सूचना जारी कीजिए। भाई आपका नाम, जैसे घर का नाम क्या है, घर का नाम संजय है, विद्यालय का नाम राकेश है। अब आप नाम परिवर्तन कराना चाहते हैं तो सूचना नाम परिवर्तन यहाँ पे ले लिया हमने, दिनांक इतनी, और मैं विजेंद्र पुत्र रामेश्वर निवास भराण तहसील महम रोहतक बयाना बयान करता हूँ कि मेरी पुत्री का जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार नाम नेहा और स्कूल रिकॉर्ड के अनुसार विधि है, अतः जन्म तिथि की 28/5/2005 के स्थान पर क्या 28/8/2006 है। भविष्य में हमारी पुत्री का जन्म तिथि 28/5/2005 की जगह नेहा के नाम से जाना जाए। तो हमने इसके इतने सारे चार पांच उदाहरण लिए। अब देखो साहब, मूल्यांकन प्रश्न पे हम चलें। मूल्यांकन प्रश्न पे कि कॉलोनी में बढ़ती चोरी की घटना से अवगत कराते हुए एसोसिएशन अध्यक्ष होने के नाते सूचना लिखिए। तो आप पहले तो क्या लिखोगे कि आपकी जो सोसाइटी बनी हुई है उस सोसाइटी का नाम क्या है, फिर आपने उसमें लिखा शीर्षक। अब शीर्षक में क्या लिखोगे, चोरी की वारदात से सावधान, ठीक है। फिर आपने उसके दिनांक लिखी, फिर दिनांक लिखने के बाद आपने मैटर लिखा क्या कि कॉलोनी के सभी सर्वसाधारण सूचित किया जाता है कि आए दिन हमारे कॉलोनी में चोरी की वारदात हो रही है, सभी जागरूक बने और जो भी बाहर से आने वाले हैं उन पर कड़ी निगरानी रखें और इस नंबर पर आप कॉल करें ताकि हम जल्द से जल्द उसका निवारण कर सकें। फिर आपने क्या लिखा यहाँ पर, अध्यक्ष, अध्यक्ष किसको, एसोसिएशन, और उसके साइन यहाँ पर कर दिए। तो इसमें आपकी, आपकी जो है जो सूचना है वह सूचना सभी के पास पहुंच जाएगी। आप उसको प्रवेश द्वार पर चिपका दीजिए ताकि वह कॉलोनी में रहने वाले लोग उसको पढ़ पाएंगे। फिर सेकंड क्या है, कॉलोनी के अध्यक्ष होने के नाते कार पार्किंग की सुचारू व्यवस्था, सुचारू सुचारू व्यवस्था के लिए कार पार्किंग। भाई आपको समस्याएं बढ़ रही है, क्या समस्याएं बढ़ रही है कि कार कहाँ पे लगाते हो, सड़क पर। अब सड़क पर आवागमन का साधन है वो क्या होता है, बाधित होता है। तो आपने क्या लिखा, सूचना पत्र, सूचना पत्र के नीचे शीर्षक लिखा कार पार्किंग में बाधा हेतु। फिर आपने लिखा दिनांक, और दिनांक के बाद मैटर लिखा सर्वसाधारण सभी कॉलोनी के आ, लोगों को सूचित किया जाता है कि सदस्यों को सूचित किया जाता है कि कार पार्किंग के लिए उचित व्यवस्था यहाँ पर की गई है कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी कार को यहाँ पर सुचारू रूप से खड़ी करे, सही दिशा में खड़ी करे, और ताकि उस पर कड़ी निगरानी रख सकेंगे और बाहर कोई भी गाड़ी पार्किंग न करे ताकि आवागमन का साधन बाधित न हो। तो सभी से निवेदन है कि आप सुचारू व्यवस्था बनाए रखें। फिर आपने वहाँ पर अध्यक्ष और उसका साइन कर दिया। तो इसी तरह दो तीन आप इसको हल करोगे तो आज हमने बच्चों पढ़ा है सूचना लेखन, और सूचना लेखन का जो भी टॉपिक है उससे संबंधित जो प्रश्न बनते हैं सारे अपने हल किए। आज के लिए इतना ही। सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद।